हेलो गाइस, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आप अपने चैनल BANKING CAREER पर। मेरा नाम Umesh Yadav है। दोस्तों SBI Clerk का अब तक जो है टोटल 12 शिफ्ट हो गई है। 12 शिफ्ट के बेसिस पर आपका कटअप क्या जा सकता है, आपको स्टेट और यूटी वाइज आपको डिटेल में कटअप जो है डिस्कस कराने वाला हूं। साथ साथ जो है प्रीवियस ईयर में वैकेंसी कितना था और इस बार वैकेंसी कितना है, कटअप कितना जा सकता है, इसके बारे में डिटेल में हम लोग बात करेंगे। एग्जाम का कंपेरिजन हम लोग लास्ट में करेंगे। पहले आपका जो है लास्ट ईयर कटअप कितना था और वैकेंसी कितना था, इस बार कितना जा सकता है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले अंडमान एंड निकोबार की बात करें तो लास्ट ईयर आपका वैकेंसी जो है 15 था, इस बार जो है 10 है। इस बार का कटअप जो है 65 के आसपास में जाएगा। अरुणाचल प्रदेश का डेटा जो है मुझे नहीं मिला है। आसाम का लास्ट ईयर का वैकेंसी जो है 149 था, इस बार जो है 258 वैकेंसी है। तो गाइज इस बार जो है आसाम का कटअप जो है 62 63 के आसपास में रहेगा। मेरा ऐसा मानना है कि 63 के आसपास में कटअप रहेगा, क्योंकि इस बार वैकेंसी ज़्यादा है और इस बार जो है कटअप आप सभी को जो है कम देखने को मिलेगा। छत्तीसगढ़ की बात करें तो लास्ट ईयर आपका 120 वैकेंसी था, इस बार जो है ओनली 92 है। कटअप आपका जो है 74 75 के आसपास में जाएगा। दिल्ली की बात करें दोस्तों तो लास्ट ईयर आपका 80 वैकेंसी था, इस बार जो है ओनली 32 वैकेंसी है। कटअप जो है काफ़ी हाई जाएगा। गुजरात की बात करें दोस्तों तो लास्ट ईयर वैकेंसी आपका 902 था और इस बार ओनली जो है वैकेंसी 353 वैकेंसी है। तो इस बार कटअप जो है हाई जा सकता है, 65 66 के जो है ऊपर ही जाएगा, नीचे नहीं जाएगा। हरियाणा में जो है इस बार वैकेंसी नहीं है तो कटअप का तो कुछ बात ही नहीं है। हिमाचल प्रदेश की बात करें दोस्तों तो लास्ट ईयर वैकेंसी जो है 180 था, इस बार जो है 55 जो है वैकेंसी है, 80 प्लस जो है कटअप रहेगा। झारखंड का जो है डेटा नहीं मिला है, झारखंड में जो है वैकेंसी नहीं है इस बार। उसके बाद जो है कर्नाटका की बात करें दोस्तों तो कर्नाटका में लास्ट ईयर जो है 400 वैकेंसी था, इस बार जो है 300 जो है 16 वैकेंसी है। लास्ट ईयर जो है 64.25 कटअप गया था, इस बार 65 के आसपास में आपका कटअप रहेगा। केरला की बात करें दोस्तों तो लास्ट ईयर वैकेंसी जो है 97 था और इस बार जो है काफ़ी अच्छा वैकेंसी है, 270 जो है वैकेंसी है। यहाँ पर कटअप जो है 65 के आसपास में जाएगा या इससे नीचे भी जो है आपकी जो है कटअप जा सकती है। जहाँ पर वैकेंसी जो है ज़्यादा है लास्ट ईयर के कंपेरिजन में, वहाँ का कटअप जो है डेफिनेटली जो है कम जाएगा। आप अपने अपने स्टेट का जो है आप जो है कटअप जो है जरूर जो है लिख के रखिएगा। मैं पूरे प्रॉपर जो है एनालिसिस करके आपको बता रहा हूँ। अब बात करते हैं दोस्तों एमपी के बारे में। एमपी का लास्ट ईयर का वैकेंसी आपका 78 था और इस बार जो है 389 वैकेंसी है, जो कि काफ़ी अच्छा वैकेंसी है। और लास्ट ईयर कटअप जो है 81.75 गई थी, इस बार का कटअप आपका जो है 70 से लेकर के 75 के बीच में रहेगा। एनालिसिस के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ, 70 से लेकर के 75 के बीच में आपका जो है कटअप रहेगा। Maharashtra में लास्ट ईयर वैकेंसी आपका 600 जो है 40 वैकेंसी था, ये सबसे जो है बड़ा वैकेंसी है, इस स्टेट में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। इस बार जो है वैकेंसी 747 वैकेंसी है। लास्ट ईयर अपना कटअप जो है 66.25 गया था। मैं जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, ओबीसी का भी सेम ही गया था।
इस बार आपका जो है कट ऑफ अप्रॉक्सीमेटली जो है 64 के आसपास में या इससे कम जाएगा। Maharashtra की कट ऑफ, आप में से जितने सारे कैंडिडेट Maharashtra से हैं आप लोग जो है ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपका अटेम्प्ट जो है कितना हुआ है, क्योंकि Maharashtra के मैं सेंटर पर भी जो है जा करके मैं स्टूडेंट का रिव्यू ले रहा हूँ, तो आप लोग जो है ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों उड़ीसा के बारे में। तो उड़ीसा में लास्ट ईयर जो है 75 जो है वैकेंसी था और इस बार वैकेंसी आपका काफ़ी अच्छा है, 170 जो है वैकेंसी है, कट ऑफ 75 के आसपास में जाएगा। पंजाब की बात करें दोस्तों तो लास्ट ईयर 295 जो है आपकी वैकेंसी थी, इस बार जो है ओनली जो है 130 वैकेंसी है, 75 प्लस कट ऑफ आपका जाएगा। इसके बाद दोस्तों राजस्थान की बात करें तो लास्ट ईयर वैकेंसी आपका 175 था, इस बार जो है 354 वैकेंसी है, तो कटअप इस बार जो है कम जाएगा, सेवेंटी, सेवेंटी टू के आसपास में जो है आपका कटअप जाएगा। सिक्किम की बात करें दोस्तों तो लास्ट ईयर आपका 12 वैकेंसी था, इस बार जो है 26 वैकेंसी है, 70 के आसपास में आपका कटअप जाएगा। तमिलनाडु की बात करें तो 473 लास्ट ईयर वैकेंसी था, इस बार जो है 355 वैकेंसी है, 62 के आसपास में आपका कटअप जाएगा। तेलंगाना की बात करें दोस्तों तो लास्ट ईयर आपका वैकेंसी 275 था, इस बार जो है 225 है, कटअप जो है 70 प्लस ही रहेगा। इसके बाद बात करें दोस्तों उत्तर प्रदेश का तो लास्ट ईयर आपका 350 वैकेंसी था, इस बार जो है वैकेंसी यहाँ पर ज़्यादा है, 600 जो है 31 वैकेंसी है। लास्ट ईयर का कटअप 81.25 गया था, इस बार का कटअप मेरे अकॉर्डिंग से 74 75 के बीच में हो सकता है, 74 से लेकर के 75 के बीच में हो सकता है, मेरा ऐसा मानना है अकॉर्डिंग टू एनालिसिस। आगे जो है आ, मैं आपको डिटेल में और जो है इसके बारे में बताऊंगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि 74 75 के आसपास में कटअप रहेगा। उसके बाद उत्तराखंड की बात करें तो लास्ट ईयर 70 वैकेंसी था, इस बार जो है 120 वैकेंसी है, आपका कटअप जो है 77 78 के आसपास में रहेगा। वेस्ट बंगाल में लास्ट ईयर जो है 273 वैकेंसी था और इस बार जो है आपका 340 वैकेंसी है, कटअप जो है 75 के आसपास में रहेगा अकॉर्डिंग टू एनालिसिस मैं आप सभी को बता रहा हूँ। उसके बाद जो है जम्मू एंड कश्मीर में भी जो है वैकेंसी है, जम्मू एंड कश्मीर में 35 वैकेंसी है इस बार। पुडुचेरी में भी जो है 7 वैकेंसी है, लक्षद्वीप में भी जो है 3 वैकेंसी है, गोवा में जो है 50 वैकेंसी है। गोवा का कटअप जो है काफ़ी कम जाएगा, मुझे ऐसा लगता है कि सिक्सटी फाइव से के आसपास में रहेगा। अरुणाचल प्रदेश में भी जो है 15 वैकेंसी है, मणिपुर में भी जो है 28 वैकेंसी है। उसके बाद जो है मेघालय में भी जो है 23 वैकेंसी है, मिजोरम में भी जो है 10 वैकेंसी है। उसके बाद नागालैंड में भी जो है आपका 15 वैकेंसी है। उसके बाद त्रिपुरा में भी जो है 10 वैकेंसी है। यानी जितने सारे स्टेट जिसका मैं नहीं बता पाया उसका कटअप जो है वही आपका साठ से लेकर के पैंसठ के आसपास में रहेगा, क्योंकि मणिपुर वगैरह मेघालय वगैरह कटअप जो है कम जाता है। तो आपने जो है एग्ज़ाम दिया है दोस्तों, अभी जो है टोटल 12 शिफ्ट आपका हो गया है। अगर आपने एग्ज़ाम दिया है तो आप लोग जो है कमेंट करके अपना अटेम्प्ट जो है मुझे ज़रूर बताइएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो है पॉइंट को समझिएगा, क्योंकि अभी एक दिन और एग्जाम होना बाकी है और आपने जो है 75 प्लस अटेम्प्ट किया है और आपकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी है और आपका जो है वैकेंसी प्रीवियस ईयर के वैकेंसी के कंपैरिजन में जो है ज़्यादा है या उसके आसपास में है तो आपका डेफिनेटली जो है प्री निकल जाएगा। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, इस बार जो है वैकेंसी अपना 5000 है और आपका 50% सीट जो है आपका रिजर्व रहेगा, यानी टोटल वैकेंसी की बात करें तो 7000 जो है 500 वैकेंसी हो गया, प्लस ही वैकेंसी रहेगा। तो इतने सारे कैंडिडेट को एसबीआई फाइनल जो है मेरिट लिस्ट में लेगी, यानी पहले तो आप में से 5000 कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा, उसके बाद जो है आप में से ढाई हज़ार स्टूडेंट होंगे उनका वेटिंग लिस्ट के अंदर आएगा, waiting list one, waiting list two, waiting list जो है थर्ड। तो आपका जो है चांसेस है आपका कटअप जो है क्वालिफाई करने का, आपने कम भी अटेम्प्ट किया होगा, एक्यूरेसी मेंटेन किया होगा तो आपका डेफिनेटली जो है कटअप क्वालिफाई होगा। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों, अब बात करते हैं एग्जाम के लेवल के बारे में। तो जो मैंने अभी तक जो है एनालिसिस किया उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो लास्ट ईयर जो आपका एग्जाम हुआ था उसके कंपैरिजन में इस बार जो है एग्जाम का लेवल जो है मेरे ख्याल से जो है मुझे लगता है कि एग्जाम का लेवल जो है सेम है या थोड़ा सा जो है इजी बोल सकते हैं। कुछ शिफ्ट में जो है डेफिनेटली जो है पेपर जो है मॉडरेट आया है, टफ भी आया है। जैसे आज के जो है कुछ शिफ्ट में जो है पेपर थोड़ा सा जो है मॉडरेट आया था। अगर आपके शिफ्ट में जो है पेपर जो है क्वांट की बात करें, रीजनिंग की बात करें, मॉडरेट आया है या इंग्लिश जो है मॉडरेट आया है तो आपका नॉर्मलाइजेशन होता है। नॉर्मलाइजेशन होकर के आपको जो है मार्क्स इंक्रीज होती है, तो आपको उसका जो है टेंशन नहीं लेना है। नॉर्मलाइजेशन होकर के मार्क्स आपका जो है इंक्रीज और डिक्रीज भी होगा, यानी जिस शिफ्ट में जो है पेपर ईजी होगा वहाँ पर जो है मार्क्स डिक्रीज हो सकता है और जिस शिफ्ट में पेपर जो है मॉडरेट होगा या टफ होगा उसमें जो है डेफिनेटली जो इंक्रीज होगा। तो उसको बैलेंस करके आईबीपीएस अपना कटअप जो है रिलीज करती है, यानी एसबीआई अपना कटअप जो है रिलीज करती है। तो आप सब लोग जो है अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। एक जो है डिटेल वीडियो मैं और लेकर के आऊँगा। अभी जो एक और दिन एग्जाम है उसको हो जाने दीजिए। आपके जो है प्रतिक्रिया क्या है आप लोग जो है मुझे ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो दोस्तों जस्ट आप सभी को जो है मोटिवेशन के लिए बना रहा हूँ, ये कोई फाइनल वीडियो नहीं है। इसका जो कटअप का रेंज दिया हूँ कोई ज़रूर नहीं है कि उसी के आसपास में कटअप रहेगा। कटअप जो है कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन एक जो है एनालिसिस है, मेरा जो व्यू है वो मैंने आप सभी को बताया है। आप सब लोग जो है अपना एटीएम मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा और आप सब लोग जो है करंट अफेयर के लिए मुझे फॉलो कीजिए। अनअकैडमी का जो bank exam cubicle YouTube channel है या अपना जो ऐप है BANKING CAREER का ऐप है उसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। मैं आप सभी के लिए प्लानिंग कर रहा हूँ कि एक दिसंबर से एक स्पेशल बैच SBI Clerk के लिए लेकर के आने वाला हूँ, जिसमें आ, मैं जो रेगुलर स्टूडेंट हैं उनको भी कवर करने वाला हूँ और एक सर्विसमैन सर लोग हैं उनको भी जो है कवर करने वाला हूँ। तो एक दिसंबर से मैं प्लानिंग कर रहा हूँ, उस कंटेंट पर मैं काम कर रहा हूँ। अगर हो गया तो डेफिनेटली मैं लेकर के आऊँगा। आप लोग जो है ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और जिन जिस स्टेट के बारे में मैंने यूटी के बारे में चर्चा नहीं किया है आप लोग जो है कमेंट करके बताइएगा, मैं आगे जो है आपको वीडियो बनाऊंगा उसमें जो है इंक्लूड कर दूंगा। कुछ ऐसे स्टेट है, यूटी है जिसके बारे में मैं नहीं बता पाया तो आप लोग जो है मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं वीडियो बना दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you so much guys, God bless you all.